चुनाव आते ही राजनीतिक पार्टियां अपने अपने वोटरों को लुभाने के लिए बड़े-बड़े वादे और मुफ्त की योजनाओं की बात करने लगती है। इसे ही राजनीतिक भाषा में मुफ्त की रेवड़ी या फ्रीबीज कल्चर कहा जाता है। वहीं वोटरों को भी मुफ्त की रेवड़ियां खूब पसंद आती हैं और वो ज्यादा रेवड़ी बांटने वाली पार्टियों को जमकर वोट करती है। लेकिन क्या आपको पता है कि रेवड़ी या फ्रीबीज कल्चर की शुरुआत कहां से हुई थी? वो कौन सी पार्टी थी जिसने मुफ्त की रेवड़ी बांटी थी? आइए आज के एक्सप्लेनर में मुफ्त की रेवड़ी कल्चर की अब तक की पूरी कहानी जानते हैं। मुफ्त की रेवड़ी या फ्रीबीज कल्चर की शुरुआत भारत में सबसे पहले तमिलनाडु के विधानसभा चुनाव में हुई थी। तब 1960 के दशक में के कामराज के नेतृत्व वाली congress सरकार ने मुफ्त में शिक्षा और मुफ्त भोजन देने का ऐलान किया था। इस चुनाव में congress पार्टी की जीत हुई थी। मुफ्त की रेवड़ी बांटने का दाव कोई नया नहीं है। सियासी दल इसे समय-समय पर आजमाते रहते हैं। दक्षिण के राज्यों में तो चुनावी रेवड़ियां बांटे जाने का चलन आम हो गया है और अब तो पूरे देश भर में चुनावों के समय मुफ्त की रेवड़ी बांटने का दौर चलने लगा है। aam aadmi party के दिल्ली और पंजाब में मुफ्त की रेवड़ी के ही बलबूते पर सरकार बनी थी। इसका एक और उदाहरण हाल ही में खत्म हुए कर्नाटक विधानसभा चुनाव भी है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में congress के घोषणा पत्र में हर घर को 200 यूनिट मुफ्त बिजली, घर की महिला मुखिया को हर महीने 2000 रुपए और गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों को हर महीने 10 किलो मुफ्त चावल और साथ ही बेरोजगार युवाओं को 1500 से 3000 रुपए बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया था और फिर कर्नाटक में congress सत्ता में वापस आ जाती है। मुफ्त की रेवड़ी बांटने में bjp भी पीछे नहीं है। कर्नाटक चुनाव के लिए bjp के घोषणा पत्र में अनुसूचित जाति और जनजाति के परिवारों को 5 साल के लिए दस हजार रुपए की एफडी करवाने, गरीब परिवारों को साल में 3 गैस सिलेंडर मुफ्त देने, हर दिन आधा लीटर नंदिनी दूध और हर महीने 5 किलो चावल और बाजरा मुफ्त देने का ऐलान किया था। लेकिन bjp की रेवड़ी लोगों को खास पसंद नहीं आई। आपको बता दें कि चुनावों में free scheme यानी रेवड़ी कल्चर का मामला सुप्रीम कोर्ट भी जा चुका है। मामले की सुनवाई करते हुए भारत के मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि ये एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है और इसके अलावा सीजेआई ने केंद्र सरकार से स्थिति पर अंकुश लगाने के लिए भी कदम उठाने को कहा था। 2022 से भी पहले ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जा चुका है। तब सुप्रीम कोर्ट ने मुफ्त की घोषणाओं और वादों को लेकर एक अहम फैसला सुनाया था। इस संबंध में सुब्रमण्यम बालाजी बनाम तमिलनाडु केस खूब चर्चा में रहा। साल 2006 का तमिलनाडु विधानसभा चुनाव जीतने के बाद डीएमके ने मुफ्त में कलर टीवी बांटने का वादा किया था। डीएमके सरकार के इस फैसले को याचिकाकर्ताओं ने चुनौती दी थी। कोर्ट ने अपने फैसले में मुफ्त देने वाले वादों को लेकर कहा था कि जनप्रतिनिधि कानून उम्मीदवारों के बारे में बात करता है, ना कि राजनीतिक पार्टी के बारे में। साथ ही कोर्ट ने कहा था कि चुनावी घोषणा पत्र किसी राजनीतिक दल की अपनी नीतियों का एक स्टेटमेंट होता है। ये नियम बनाना कोर्ट के दायरे में नहीं है कि कोई राजनीतिक पार्टी चुनावी घोषणा पत्र में किस तरह के वादे कर सकती है या नहीं कर सकती। हर बार की तरह इस बार भी देश में आने वाले चुनावों में मुफ्त की रेवड़ी बांटकर सभी दल सत्ता में आने की भरपूर कोशिश करेंगे।
साल 2024 में मध्य प्रदेश और राजस्थान विधानसभा चुनाव समेत पूरे देश में आम चुनाव होने हैं। ऐसे में मुफ्त की रेवड़ी तो खूब बटेगी और इसकी शुरुआत अभी से ही हो गई है। इसका कारण ये भी है कि हर किसी को मुफ्त की चीजें खूब पसंद आती है। लेकिन अब देखना ये दिलचस्प होगा कि सुप्रीम कोर्ट और चुनाव आयोग मुफ्त की रेवड़ी पर रोक लगा पाते हैं या नहीं। अभी तो इस पर रोक लगाना संभव नहीं हो पाया है। मुफ्त की रेवड़ी सबसे ज्यादा राज्य और देश की आर्थिक स्थिति पर चोट करती है। इस पर लगाम लगाने की बहुत जरूरत है, अन्यथा राज्य की सत्ता में आने के लिए पार्टियां राज्य को कर्जे में डुबो सकती हैं। तभी तो मुफ्त की रेवड़ी पर किसी शायर ने क्या खूब कहा है, गरीब की थाली में पुलाव आ गया है, लगता है शहर में चुनाव आ गया है। आज के एक्सप्लेनर में इतना ही। ऐसे और वीडियोस को देखने के लिए देखते रहिए IANS TV.